भारत और America के बीच हुए टू प्लस टू वार्ता से चीन बिलबिला उठा है। उसने पोम्पियो की इस यात्रा को एशिया में कलह बोने वाला करार दिया है। चीन ने पोम्पियो से आग्रह किया है कि वे क्षेत्र की शांति और स्थिरता को कम करने का प्रयास न करें। बता दें कि America के विदेश मंत्री Mike Pompeo America Bharat two plus two वार्ता के लिए रक्षा मंत्री मार्क टी एस्पर के साथ भारत की यात्रा पर आए हुए हैं। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वोंग वेनबिन ने प्रेस वार्ता में कहा, पोम्पियो चीन के खिलाफ लगातार हमलावर रहे हैं। वोंग ने कहा कि हम उनसे आग्रह करते हैं कि शीत युद्ध का विचार त्याग दे और चीन और उसके पड़ोसी देशों के बीच कलह का बीज बोना बंद करे। उन्होंने कहा कि जाहिर है कि America के शीत युद्ध के विचार से क्षेत्रीय शांति और स्थिरता प्रभावित होगी। आपको बता दें कि टू प्लस टू वार्ता के बाद संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने चीन की कम्युनिस्ट पार्टी को लोकतंत्र और पारदर्शिता का दुश्मन करार दिया। उन्होंने पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में जून महीने में हुई हिंसक झड़प का भी जिक्र किया। पोम्पियो ने कहा कि यात्रा के दौरान उन्होंने दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के लिए अपने जीवन का बलिदान देने वाले सैनिकों को सम्मान देने के लिए वॉर मेमोरियल का दौरा किया। उन बलिदानियों में वे बीस भी शामिल है जो जून में गलवान घाटी में चीन की पीएलए से लोहा लेते हुए कुर्बानी दी। इस दौरान अमेरिकी पक्ष ने भारत को यह भी भरोसा दिया कि उसकी संप्रभुता और स्वतंत्रता के लिए जो भी खतरे होंगे उनके खिलाफ America हमेशा साथ खड़ा रहेगा। बता दें कि उन्होंने अगस्त महीने में भी चीन को दुनिया के लिए बड़ा खतरा बताया था। पोम्पियो ने कहा था कि चीन पश्चिम के लिए गंभीर खतरा है। यहां तक कि शीत युद्ध के दौरान सोवियत रूस भी उतना बड़ा खतरा नहीं था जितना बड़ा खतरा चीन है। इस बात को लेकर के चीन बिल्कुल बौखला गया है और अनाप शनाप बयान दे रहा है, जो कि उसकी खराब मानसिकता को दर्शाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।